सुझे के चार बजने वाले हैं और पिछली बहंकर बाड़ी स्कार्ट उची लिए सिद्धी सी बात यह है कि हम यहाँ पे कोफी के सहारे जिन्द है तरबास तो पैसे ही नहीं है तो है गाइस वेलकम बैक तो मैं चैनल और आज है 6th of November हम जम्मन कश्मीर आच चुके हैं वाइब कोज हम आते के दर्शन करने आया है तो जै माता दी टू एवर्यवन थोड़े से वीजूल्स जो हमने रास्ते से आते में कैप्चर किये कर देना प्लीज कर दो दो एक एक टाएं लगले आया है एक्चुली इस बार हमने किया गया जो बान गंगा पेना एक दूसरा रास्ता सेपरेड होता है वह अर्दगवारी का ही रास्ता है नियू रास्ता है तो हम उससे ओपर जा रहे हैं अब ए गार्डन टाइप भी मनावा मेरे पिछे देख सकते हो थोड़ी सी दूर में लंगर बवन भी है उंचा है भवन उंचा मंदर उंची है सान मैया तेरी चर्नों में जुके बादल भी तेरे परवत पे लगे शैया तेरी तो भाई ये रही अपनी कॉफी डे की कॉफी है काल रात्री है कल्यानी तेरा जोड़ धरा पर कोई नहीं मेरी मां के बरावर कोई नहीं मेरी मां के बावर कोई नहीं मेरी मां के बरावर कोई नहीं तो भाई ये रही अपनी कॉफी डे की कॉफी और वो देखो कट्रागा व्यू भाई मतलब क्या ही जबर्दस कोम्बिनेशन है और अभी सैंड़िच और सोगनेट भी आते होगे बस जैसे धारा और नदियां जैसे फूल और बगियां मेरे इतना ज्यादा पास है तो जब न होगा तेरा चल मैं न मेरे होंगे जल्थल जाएंगे कहां फिर मेरे आंसो दुख दूर हुआ मेरा सारा अंदियारों ने चमकातारा नाम तेरा जब भी है पुकारा सोरज भी आहां है चंदा ली तिर जैसा होजागर कोई नहीं मेरी मां के बरावर कोई नहीं तो गाइज लास्टेर यहां पर सीन होगया था एक्सले निखिल ने एक मॉसर ट्रिंग ली थी इसी यह एक्जक स्पोर्ट था और इस स्पोर्ट से ना है मला यहां मंकी जूंगते रहते है तो बस बैक से निखाल गया रखी दो सेंड बैक की जिप क्लोश करने लगा था और मंकी उठागे लेगा था एक्जक्ट यह स्पोर्ट था तो मेन वाइल भावन सिरफ एक किलोमेटर है इस पॉइंट से आई थिंक वहां पर जो दूर लाइट्स वगया जलरी एकटी काई सारी वही भावन है क्या बताओं तेरी माया जब कभी मैं लड़ खड़ाया तूने दस भुजाओं से समहाला खिल जाती है सूखी डाली भर जाती है जोली खाली तो अब ही सीन ऐसा है कि भूग लग रही है बहुत और पीछे यहां पर मारगीट है सागर रतना वगएरा सब कुछ आ यहां पर तो इधर चलते हैं और कुछ आते हैं तेरी ही महर है महरवाली ममता से तेरी वड़के महियां मेरी तो धरो हर कुई नहीं मेरी मां के बरावर कुई नहीं फ्यू इंचिस लेटर यह है हाइस पॉइंट इस मांटेंगा हम इससे महाइस पॉइंट बहुत बहुत मंदिर है वह इस सबसे आई एस्ट है लेकिन उससे भी थोड़ा सा उपर यह है तो भाई थोड़ा बनता था कि व्लोग में दिखाएं अब ही चलते हैं यहां से डहान शुरू होगी है यहां से आप चड़ाई का कुछ सेन नी होएगा बस उतरना है उतरना है अब ही रात का सुझे के चार बजने वाले है और इतनी बहंकर बाड़ी स्टार्ट उची है अब वोई सुन सकते हूँ मैं दो सब्सक्राइब लिए चुप हो रहा हूँ और भाई उची नी दिख रहा हूँ भाई उच्छी नी दिख रहा हूँ अब हुआ अब हुआ भाई अब हुआ क्यो नहाँ जटेर तेरे मेरे से वस्तों पे नंगे पावने नूं जड़ तक लेना वावने लुकुत लुक्त फिर धुर वाई ऑज वाई दू है तो पेहर का एक बद्रक है और यहां मौसम खराब होने की वाए से एक तो ऐसा लग रहा है तो गाइस यह व्यू प्लस मैगी किसको नहीं चाहिए यह बताओ मुझे किसको नहीं चाहिए इसके लिए एक लाइक तो बनता है तो मैगी खाने के बाद फिर से मार्केटमेंटरी होच शुकी है चलते हैं बहुत समल संपल गे तो उतरते हम सनान घाट पहुच चुके हैं तो अभी हम इसको बाइबाए करते हैं विकाज हमारा आट आच चुक है तो जहां से ते लेते हम अभी वाप पे साथ चुके हैं अभी फटा फट अंदर जाके रूम ऑक्यूपाय करते हैं और रेस्ट करते हैं तो गाइस 35 किलोमेटर टंगे चलाने के बाद फाइनली हम रूम पे आगे हैं निखिल सो रहा है रेस्ट कर रहा है मैं ट्रेन में करूंगा रेस्ट अभी नहीं कर रहा हूं वही रही बात अगर दर्शन की तो दर्शन तो अच्छे होगे अर्दक्वारी भवन और बहरोनाथ मंदिर में हमें कोई प्रोब्लम ने हुई थोड़ी बहुत भीड भवन पे रहती ही है वहां पे दर्शन करने के लिए सब लोग आते हैं तो गाइस निखिल के और मिरसाथ एक और स्काहम हुआ था कि हमने जो टोपेस्ट मंदिर है बहर से बच्चा है पूरी रात ऐसी गई हमारी और हमने स्नौफॉल भी मिसकर दी तो अकर पेरिंट्स के साथ रहते हैं तो ज्यादा से गए जाते कुलिप बट कोई बात नहीं मैं उसकी क्लिप डाल देता हूं जो की पीता जीने शूट की थी हमारे और जिस्टेक अलूग और गाइस माता वैशनो देवी के दर्शन करने के बाद ये मिलता है इसमें प्रसाद होता है और इसमें ख़जाना ख़जाने के नाम पर इसमें एक सिल्वर कोईन होता है और इसमें मिश्री होती है ले मिश्री होती है तो गाइस सबसे पहले तो ख़जाना होलता है ख़ज तो यह आ गया प्रसाद भी अब चलते हैं फड़ा फट से बाहर कुछ खाना पीने कि अंगे इस बार केम हम दोड़रे मिल चाही और मधा यह उसके बाद अभी हम आच हुए कट्रा की मार्केट जो कट्रा मेंड टाउन की मार्केट है टेक लोग तो भाई ये बंदा ब्रेसलिट बनाता है विद नेम तो काई तो हम बर्का केंट से तो बापिस आच चुके हैं और वो जो कस्टमाइज़ ब्रेसलिट से हमने वो भी पर्चेस कर लिये अभी होडल में ये रेस्ट्रो है तो ये हमारी वेजल फ्रेजे वाली सबजी आच चुकी है और ये ही सब है अचार है साथ में तो खाना शुरू गटता है अब हम स्टेशन पर आच चुक हैं स्टेशन से सारा रास्ता कुछ ऐसा सा नजर आ रहा है और स्टेशन खुद ऐसा सा नजर आ रहा है तो गाइज हमारी ट्रेन प्लैट्फॉर्म पे लग चुकी है अच ताम तो गो बैक स्टेशन प्लैट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् कि दिख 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 दिख